नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। आईपीएल 2020 के इकतालीसवें मुकाबले में आज आमने सामने थी मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स। लेकिन इस मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स को बुरी तरह से हरा दिया है मुंबई इंडियंस ने। मुंबई इंडियंस ने शानदार प्रदर्शन करते हुए इस मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स को 10 विकेट से हराया है। अब इस हार के साथ ही चेन्नई सुपर किंग्स की प्लेऑफ में पहुँचने की सारी उम्मीदें खत्म हो चुकी है। लेकिन चेन्नई सुपर किंग्स अभी भी प्लेऑफ में पहुँच सकती है, लेकिन उसके लिए ये राह काफ़ी मुश्किल लग रही है। वहीं पर अब मुंबई इंडियंस की टीम आईपीएल 2020 की नंबर वन टीम बन चुकी है। तो दोस्तों, हम आपको बताएँगे पूरी तरीके की प्वाइंट टेबल की अब कौन सी टीम किस नंबर पर है और साथ ही प्ले ऑफ में पहुँचने के लिए कितने मुकाबले जीतने हैं। इसके अलावा हम आपको बताएँगे यहाँ पर औरेंज कैप और पर्पल कैप की रेस में कौन से बल्लेबाज व गेंदबाज आगे हैं। टॉप टेन बल्लेबाज और टॉप टेन गेंदबाज हम आपको बताएँगे। इसके अलावा आईपीएल 2020 का सिक्सर किंग कौन है, यहाँ पर भी टॉप टेन बल्लेबाजों की लिस्ट हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए देखते रहें इस वीडियो को पूरा अंत तक। और साथ ही दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और साथ ही साथ इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें। तो दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के बीच ये मुकाबला आज शारजाह के मैदान पर खेला गया, जहां पर मुंबई इंडियंस की तरफ से आज के मुकाबले में कप्तानी कर रहे थे कायरन पोलार्ड, क्योंकि रोहित शर्मा इस मुकाबले में चोट के चलते नहीं खेल पाए थे और रोहित की जगह पर यहां पर सौरभ तिवारी को मौका दिया गया। टॉस जीतकर यहां पर कायरन पोलार्ड ने पहले गेंदबाजी का फैसला लिया और उनका ये फैसला बिल्कुल सही साबित हुआ। मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों ने घातक गेंदबाजी की और चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाज ताश के पत्तों की तरह ढेर हो गए। चेन्नई सुपर किंग्स का पहला विकेट जहां पर शून्य पर ऋतुराज गायकवाड़ के रूप में गिरा, तो इसके बाद तीन रन पर दूसरा विकेट रायडू, तीन पर ही तीसरा विकेट और तीन पर ही चौथा विकेट गिर गया जगदीशन और प्लेसिस के रूप में। इसके बाद पांचवा विकेट इक्कीस रनों के स्कोर पर रविंद्र जडेजा के रूप में गिरा, तो छठा विकेट महेंद्र सिंह धोनी के रूप में तीस रनों के स्कोर पर गिरा। चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से कोई भी बल्लेबाज टिककर नहीं खेल पाया शुरुआती छः विकेट तक, लेकिन इसके बाद सैम करन ने शानदार बल्लेबाजी की और मुकाबले को आखिरी तक लेकर गए और सैंतालीस गेंदों पर बावन रनों की पारी खेली, जिसके चलते टीम ने 114 रन बनाए नौ विकेट के नुकसान पर। लेकिन इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी मुंबई इंडियंस की टीम की तरफ से ओपन करने के लिए आए आज क्विंटन डिकॉक और ईशान किशन, दोनों ने शानदार बल्लेबाजी की और काफ़ी आक्रामक बल्लेबाजी करके इस मुकाबले को एक तरफा 12.2 ओवर में जीत लिया। मुंबई इंडियंस की तरफ से ईशान किशन ने जहां पर सैंतीस गेंदों पर अड़सठ रनों की पारी खेली, जिसमें छह चौके और पाँच छक्के शामिल थे, तो वहीं पर क्विंटन डी कॉक ने भी नाबाद सैंतीस गेंदों पर छियालीस रनों की पारी खेली, जिसमें पाँच चौके और दो छक्के शामिल थे। दोनों खिलाड़ियों के दमदार प्रदर्शन के चलते यहाँ पर मुंबई इंडियंस ने इस मुकाबले को बगैर कोई विकेट के खोए 12.2 ओवर में 10 विकेट से जीत लिया।
इस मुकाबले में मैन ऑफ the match दिया गया शानदार गेंदबाजी करने वाले ट्रेंट बोल्ट को, जिन्होंने मात्र चार ओवर में एक बैंडर ओवर डालते हुए अठारह रन देकर चार विकेट चटकाए, जिस तरह उन्होंने कमर तोड़ दी चेन्नई सुपर किंग्स की। वहीं पर अब इस जीत के साथ ही पहुँच चुकी है नंबर वन पर मुंबई इंडियंस। तो चले दोस्तों, जानते हैं प्वाइंट टेबल में कौन सी टीम किस नंबर पर है। प्वाइंट टेबल में इस समय सबसे निचले पायदान पर चेन्नई सुपर किंग्स मौजूद है, जिन्होंने 11 मैच खेले, जिसमें से सिर्फ तीन ही मुकाबले जीत पाई हैं, जबकि आठ मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। वहीं पर इस टीम के अब सिर्फ छः पॉइंट है, लेकिन प्ले ऑफ की राह अभी भी इस टीम के लिए बची हुई है। अगर बाकी टीमें खराब प्रदर्शन करती है और ये बचे हुए तीनों मुकाबले जीतती है तो ये प्ले ऑफ में पहुँच सकती है। वहीं पर बात करते हैं नंबर सात की, तो यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स मौजूद है, जिन्होंने ग्यारह मुकाबले खेले, जिसमें इस टीम को चार मुकाबलों में जीत मिली है। राजस्थान रॉयल्स को अब प्ले ऑफ में पहुँचने के लिए अपने बचे हुए तीनों मुकाबले जीतने हैं और ये टीम चाहेगी कि किंग्स इलेवन पंजाब, सनराइज हैदराबाद और केकेआर खराब प्रदर्शन करे। वहीं पर नंबर छः पर है किंग्स इलेवन पंजाब, जिन्होंने दस मुकाबले खेले, जिसमें से इस टीम को चार मुकाबलों में जीत मिली है, जबकि अपने बचे हुए सभी चार मुकाबले इस टीम को जीतने हैं और ये बड़ी आसानी से प्ले ऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी अपने दम पर, यानी कि किंग्स इलेवन पंजाब को बचे हुए सभी मुकाबले जीतने हैं। तो वहीं पर सनराइज हैदराबाद के पास भी अभी भी चार मुकाबले बचे हुए हैं और इस टीम के पास इस समय आठ अंक है। तो बचे हुए चार मुकाबले इस टीम को भी जीतने हैं और ये भी सीधे प्ले ऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी, यानी कि अपने दम पर अभी भी इनके पास मौका है प्ले ऑफ में पहुंचने का। तो वहीं पर नंबर चार पर कोलकाता नाइट राइडर्स मौजूद है, जिन्होंने अब तक दस मुकाबले खेले, जिसमें से पाँच मुकाबलों में जीत मिले तो पाँच मुकाबले हारे हैं। बचे हुए चार मुकाबलों में से इस टीम को तीन मुकाबले जीतने हैं और ये टीम भी प्ले ऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेगी। वहीं पर इसके बाद इस लिस्ट में नंबर तीन टीम की बात करें तो वो है रॉयल चैलेंजर बेंगलोर, जिसने अब तक दस मुकाबले खेले, जिसमें से सात मुकाबले जीते, जबकि तीन ही मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। प्लेऑफ में पहुँचने के लिए इस टीम को सिर्फ एक मुकाबला जीतना और इनका लगभग पक्का हो चुका है क्वालिफिकेशन इस बार। तो वहीं पर नंबर दो टीम की बात करें तो यहाँ पर दिल्ली कैपिटल है, जिनके दस मुकाबलों में से सात जीत है। Net run rate plus zero point सात सौ चौहत्तर के चलते इसमें यह नंबर दो पर है और इन्हें भी प्ले ऑफ में पहुँचने की औपचारिकता पूरी करने के लिए सिर्फ एक मुकाबला ही जीतना है। वहीं पर इसके बाद नंबर वन टीम की बात करें तो आज की जीत के साथ मुंबई इंडियंस नंबर वन टीम बन चुकी है। मुंबई इंडियंस ने आईपीएल 2020 में अब तक 10 मुकाबलों में से सात जीत दर्ज की है। चौदह पॉइंट है इस टीम के और साथ ही नेट रन रेट प्लस एक पॉइंट चार सौ अड़तालीस है। और इस टीम को यहाँ पर प्ले ऑफ में पहुँचने की औपचारिकता पूरी करने के लिए एक ही मुकाबला जीतना, लेकिन लगभग इनका क्वालिफिकेशन अब पक्का हो चुका है। तो आईपीएल 2020 के फिलहाल इकतालीस मुकाबलों के बाद मुंबई इंडियंस, दिल्ली कैपिटल और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर जहां प्ले ऑफ में पहुँचने के बिल्कुल नज़दीक पहुँच चुकी है, तो वहीं पर Kolkata Knight Riders, Sunrisers Hyderabad और किंग्स इलेवन पंजाब के अभी भी हाथ में है कि वो सभी मुकाबले जीतकर प्ले ऑफ में पहुँच सकती है। लेकिन अब राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स दूसरी टीमों के खराब प्रदर्शन के ऊपर डिपेंड करेगी। अगर ये काफ़ी बुरा करती है तो भी ये टीमें प्ले ऑफ में पहुँचने के लिए यहाँ पर तैयार हो सकती हैं, यानी कि इस समय काफ़ी मुश्किल हो चुका है इन टीमों के लिए। लेकिन अभी भी इन टीमों को उम्मीद होगी कि बाकी टीमें खराब प्रदर्शन करेगी तो ये प्ले ऑफ में पहुंचेगी। वहीं पर चले दोस्तों, अब जान लेते हैं हम औरेंज कैप की लिस्ट।
तो दोस्तों, औरेंज कैप की ये रेस भी अब काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। फिलहाल इस लिस्ट में नंबर 10 पर देवदत्त पडिक्कल है, जिन्होंने 10 मुकाबलों में 321 रन बनाए हैं बत्तीस पॉइंट दस की औसत से। तो वहीं पर नंबर 9 पर जॉनी बेयरस्टो है, जिन्होंने अब तक 326 रन बनाए हैं। इसके अलावा नंबर आठ की बात करें तो यहाँ पर डेविड वार्नर मौजूद है 335 रनों के साथ। तो वहीं पर नंबर सात पर श्रेयस अय्यर भी 335 रनों के साथ ही हैं। इसके बाद नंबर छः पर विराट कोहली मौजूद है तीन सौ पैंसठ रनों के साथ। तो वहीं पर नंबर पाँच पर क्विंटन डिकॉक पहुँच चुके हैं तीन सौ अड़सठ रनों के साथ। इसके बाद नंबर चार पर फेफ डु प्लेसिस है तीन सौ छिहत्तर रनों के साथ। तो नंबर तीन पर मयंक अग्रवाल है तीन सौ अट्ठानवे रनों के साथ। वहीं पर नंबर दो पर शिखर धवन है चार सौ पैंसठ रनों के साथ। लेकिन अभी तक आईपीएल 2020 के इकतालीस मुकाबलों के बाद औरेंज कैप के राहुल के पास है, जिन्होंने अब तक आईपीएल 2020 में 540 रन बनाए हैं। वहीं पर चले दोस्तों, अब हम बात करते हैं पर्पल कैप की रेस की लिस्ट में कौन कौन से गेंदबाज मौजूद हैं। तो इस लिस्ट में फिलहाल नंबर 10 पर टी नटराजन है, जिन्होंने अब तक 11 विकेट लिए हैं। तो वहीं पर नंबर 9 पर एनरिक नॉर्जे हैं, जिनके 12 विकेट हैं। साथ ही राशिद खान इस लिस्ट में नंबर 8 पर मौजूद है, जिनके भी 12 विकेट हैं। तो वहीं पर नंबर 7 पर पहुँच चुके हैं राहुल चहर, जिन्होंने अब तक 13 विकेट लिए हैं। इसके बाद नंबर छः पर मौजूद है युजवेंद्र चहल, जिन्होंने अब तक पंद्रह विकेट लिए हैं। वहीं पर इस लिस्ट में नंबर पाँच की बात करें तो यहाँ पर जोफ्रा आर्चर मौजूद है, जिनके पंद्रह विकेट है। तो नंबर चार पर मोहम्मद शमी है, जिन्होंने अब तक सोलह विकेट लिए हैं। वहीं पर इसके बाद नंबर तीन पर पहुँच चुके हैं ट्रेंट बोल्ट, जिन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए आज चार विकेट लिए, जिसके चलते अब उनके सोलह विकेट हो चुके हैं। तो वहीं पर नंबर दो पर पहुँच चुके हैं जसप्रीत बुमराह। बुमराह ने भी आज शानदार गेंदबाजी की, दो विकेट प्राप्त किए और इसके साथ ही अब वो नंबर दो पर पहुँच चुके हैं सत्रह विकेट के साथ। लेकिन अभी भी आईपीएल 2020 के इकतालीस मुकाबलों के बाद पर्पल कैप है कगिसो रबाडा के पास, जिन्होंने 21 विकेट लिए हैं अब तक अपने 10 मुकाबलों में। वहीं पर चले दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं आईपीएल 2020 के सिक्सर किंग की। ये रेस भी काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। इसमें नंबर 10 पर मयंक अग्रवाल है पंद्रह छक्कों के साथ, तो नंबर 9 पर रोहित शर्मा है, इनके भी पंद्रह छक्के हैं। नंबर आठ पर राहुल तेवतिया है, इनके सोलह छक्के हैं। तो नंबर सात पर क्विंटन डिकॉक पहुंच चुके हैं, जिनके अब सोलह छक्के हो चुके हैं। नंबर छः पर कायरन पोलार्ड मौजूद है सत्रह छक्कों के साथ, तो नंबर पाँच पर लोकेश राहुल है, इनके उन्नीस छक्के हैं। जबकि नंबर चार पर एबी डिविलियर्स है, इनके भी उन्नीस छक्के हो चुके हैं। तो वहीं पर इस लिस्ट में नंबर तीन पर पहुंच चुके हैं ईशान किशन, जिनके अब उन्नीस छक्के हो चुके हैं। वहीं पर नंबर दो पर मौजूद है संजू सैमसन, जिनके बीस छक्के हो चुके हैं। लेकिन आईपीएल 2020 के अब तक इकतालीस मुकाबलों के बाद आईपीएल 2020 का सिक्सर किंग है निकोलस पूरन। निकोलस पूरन के इस समय बाईस छक्के हैं आईपीएल 2020 में और वो नंबर वन पर बने हुए हैं। तो दोस्तों, फिलहाल आपके हिसाब से आईपीएल 2020 की टॉप फोर टीमें कौन-कौन सी होगी और साथ ही आपके हिसाब से ऑरेंज कैप, पर्पल कैप और सिक्सर किंग कौन सा खिलाड़ी बन सकता है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लें आईपीएल की इसी तरह की हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद।